Hello friends, welcome to my channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ झटपट बन जाने वाली पनीर की भुजिया की रेसिपी, जिसे आप 8 से 10 मिनट में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में डाल दिया दो बड़े चम्मच ऑयल। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटे हुए और प्याज को मीडियम हीट पे हल्का हल्का भून लेंगे। प्याज को मैं हल्का सा ये भूनना है, ज़्यादा ब्राउन इसे हमें नहीं करना है। तो ये देखिए प्याज मेरा अच्छे से भून गया। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर की प्योरी। मैं इसमें टमाटर की प्योरी बनाकर डाल रही हूँ, आप चाहे तो टमाटर को चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी थोड़े से मटर। मटर ऐड करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधा चम्मच ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और बहुत थोड़ा सा ऐड करेंगे गरम मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे मीडियम हीट पे करीबन तीन से चार मिनट के लिए, ताकि मटर हमारे अच्छे से गल जाए, मसाला भी हमारा अच्छे से भुन जाए। और बीच बीच में इसको एक बार हम चेक करते रहेंगे। तो ये देखिए मटर हमारे पक गए हैं अच्छे से और मसाला भी मेरा भुन गया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैं स्लिट करके इसमें ऐड कर रही हूँ ताकि किसी को पसंद ना हो तो वो इसे हटा सकता है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पनीर। पनीर को मैंने क्रश करके इसमें ऐड कर दिया। तो मैंने यहाँ पर करीबन डेढ़ सौ से 200 ग्राम पनीर लिया है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाहे तो थोड़ा सा पानी भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं ताकि पनीर हमारा नीचे लग ना जाए। तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया और इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। अब मैंने इसमें ऐड कर दी दो बड़े चम्मच मलाई। घर की फ्रेश मलाई ही इसमें आप डालें। अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर से इसे ढक्कन लगाकर हम पकाएंगे करीबन पाँच मिनट के लिए। ऐसे करने से पनीर और मसाला आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और अच्छे से ये पक जाएंगे। अब पाँच मिनट बाद मैं पनीर को चेक कर रही हूँ। तो ये देखिए पनीर की भुजिया हमारी बनकर तैयार हो गई है। मैंने पनीर की भुजिया इस तरीके से सूखी बनाई है, आप चाहे तो इसे ग्रेवी वाली भी बना सकते हैं। तो ये देखिए झटपट वाली पनीर की भुजिया हमारी बनकर तैयार हो गई। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।